नमस्कार दोतो, Knowledge Net Computer Science चैनल में आपका स्वागत है और मेरा नाम है सुदेश कुमार दोस्तो, NTA UGC Net ने आपके Admit Card जारी करने के लिए दो तारीक रखी थी एक तो तारीक थी 15 मई और एक तारीक थी 27 मई लेकिन वो दोनों ही तारीकों में Admit Card अप्लोड नहीं करा पाई है और अभी तक आपका Admit Card नहीं आया है आज 28 मई है, 28 मई की मौर्णिंग है अभी तक आपका Admit Card आया नहीं है पहले उन्होंने डेट रखी थी 15 तारीक लेकिन फिर उन्होंने नौटिस लगा दिया कि 27 मई को आपका Admit Card अप्लोड होगा लेकिन 27 मई को भी आपका Admit Card अप्लोड नहीं हुआ है और इस वार तो उन्होंने 27 मई को कोई Notice भी जारी नहीं किया है क्योंकि 27 मई को वही Notice लगा हुआ है जो पुराने वारा नौटिस था कि 27 तारीक को आपका Admit Card आएगा तो दोस्तों उन्होंने कल यानि कि 27 तारीक को लिंक तो प्रवाइड कर दिया था Admit Card का लेकिन उस लिंक पे अगर हम क्लिक करते हैं जैसे कि मैंने इस पे क्लिक किया तो वही पुराने वाला Notice यहां पे उपन होता है जिस Notice में यह लिखा हुआ है कि 27 तारीक को आपके Admit Card अप्लोड कर दिये जाएंगे लेकिन आज 28 तारीक हो गई है अभी तक आपके Admit Card आए नहीं है हो सकता है आज साम तक आजाएं हो सकता है एक दो दिन और लग जाएं कोई प्रॉबलम होई होगी जिससे कि अभी तक Admit Card वो अप्लोड नहीं करा पाए है तो दोस्तों आप इस चीज से टेंसन मत लीजिए कि Admit Card अभी तक नहीं आए हैं वो सारी स्रेदर्दी NTA वालों की है आपसे प्रपी पढ़ाई करिए और अपनी पढ़ाई को ध्यान लगा कर करिए एक्जाम आपका नज़दी की है बीच तारिक से स्टार्ट होने वाला है बीच जूलसे तब तक आप अच्छी तरह से पढ़ाई करिए best of luck धन्यवाद